हे गाइस, वेल आज का वीडियो बड़ा ही खास होने वाला है। वेल इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि नाम काटने को इंग्लिश में क्या बोलते हैं। कई सारे Sentences लेंगे और उसको बेटर तरीके से समझेंगे। Let me tell you some sentences. School से मेरा नाम काट दिया गया या स्कूल से मेरा नाम काट दिया। उसका नाम स्कूल से काट देना चाहिए। तुम्हारा नाम स्कूल से काट दिया होगा। तुम्हारा नाम स्कूल से काट दिया होगा। अगर तुम कॉलेज नहीं जाओगे तो तुम्हारा नाम कट जाएगा। हे दोस्तों, हम लोग अक्सर इस तरह के सेंटेंस को यूज करते हैं, बट उसका इंग्लिश हमको पता नहीं होता है। नाम काटने के लिए क्या यूज करें, कट द नेम कर दे, ऐसा नहीं होता है। कट द नेम नहीं यूज कर सकते हैं। वेल दोस्तों, यदि आपका नाम किसी रजिस्टर पर दर्ज है, वहाँ से आपका नाम काट दिया जाता है। वेल इस काटने के लिए हम लोग एक कमाल का फ्रेजल वर्ब यूज करते हैं जिसका नाम है स्ट्राइक ऑफ। स्ट्राइक ऑफ, ये ओ डबल एफ वाला ऑफ है, स्ट्राइक ऑफ, जिसका सेकंड फॉर्म होता है स्ट्रक ऑफ, और इस वर्ब का डबल थर्ड फॉर्म होता है। इट मीन्स दैट इसका दो भी थ्री होता है, एक होता है स्ट्राइकन ऑफ और दूसरा होता है struck off. It mean that V two और वी थ्री सेम होता है। आप दोनों में से कोई भी यूज कर सकते हैं, स्ट्रक ऑफ या स्ट्राइकन ऑफ, जो आपको अच्छा लगे यूज कीजिए। आइए सेंटेंस हम लोग देखते हैं। स्कूल से मेरा नाम काट दिया गया। वेल दोस्तों, ये सेंटेंस है पास्ट इंडेफिनिट टेंस का, पैसिव वॉइस का। इस सेंटेंस के लिए कहेंगे my name was stricken off from the school. My name was stricken off from the school. Next sentence, उसका नाम स्कूल से काट देना चाहिए। कोई लड़का, कोई बच्चा स्कूल नहीं जाता है तो टीचर क्या बोलता है, उसका नाम स्कूल से काट देना चाहिए क्योंकि वो स्कूल नहीं आता है। बोले सेंटेंस के लिए कहेंगे his name should be struck off from the school. His name should be struck off from the school. Next sentence को देखते हैं, तुम्हारा नाम स्कूल से काट दिया होगा। इस सेंटेंस का मतलब है अभी वो काम हो चुका होगा, पास्ट की बात कर रहे हैं, तो इसको वुड हैव से बनाएंगे। और इसका मीनिंग और एक निकल सकता है, यदि तुम स्कूल नहीं जाओगे तो तुम्हारा नाम कट चुका होगा फ्यूचर टाइम में, तब उसको बनाएंगे फ्यूचर परफेक्ट टेंस से, जिसका स्ट्रक्चर होता है विल हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म से ये बनाया जाता है फ्यूचर परफेक्ट टेंस का सेंटेंस। हम लोग यहाँ पर इसको बनाएंगे वुड हैव से क्योंकि वो काम हो चुका है, नाम काटने का काम हो चुका होगा। वेल इस सेंटेंस के लिए कहेंगे your name would have been stricken off from the school. Your name would have been stricken off from the school.
वेल आज का आखिरी सेंटेंस है, कॉलेज नहीं जाओगे तो तुम्हारा नाम कट जाएगा। ये कंडीशनल सेंटेंस है, अगर तुम कॉलेज नहीं जाओगे तो तुम्हारा नाम कट जाएगा। वेल इस सेंटेंस के लिए कहेंगे if you don't go to college your name will be struck off. If you don't go to college your name will be struck off. हे दोस्तों, मैं आपको एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, मैंने एक और चैनल बनाया है। यदि आप इंग्लिश बेसिक से सीखना चाहते हैं और ग्रामर और क्लास जीरो से, इट मीन्स दैट यदि आप जीरो से इंग्लिश सीखना चाहते हैं, हर एक चीज़ ग्रामर का वो छोटा से छोटा पार्ट बेसिक इंग्लिश हम लोग वहाँ पर पहले सीखेंगे। यहाँ तो एडवांस सीख रहे हैं, वहाँ पर बेसिक इंग्लिश सीखेंगे। तो उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी हिट कर ले ताकि मेरा रोज़ आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन बिल्कुल टाइम पर मिलती रहे। वेल उस चैनल का नाम है USC English and Maths classes, USC English and Maths classes. तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि आपको डेली कमाल कमाल का लेसन मिल सके। Thanks for watching video friends.